हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Samrat education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को bsc agriculture 5th semester की एक विषय Landscaping का आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाला हूं, जिसे हम लोग AG-512 बोल सकते हैं। यह एक इलेक्टिव सब्जेक्ट है। क्या है? इलेक्टिव सब्जेक्ट, मतलब आपको छह सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट को चूज करना था, जिसमें से एक सब्जेक्ट है Landscaping. ठीक है, तो जिसका हम लोगों को जिसके बारे में हम लोग पढ़ना, तो इसका हम लोग पाँच से छह मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन देखेंगे, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है भारतीय संदर्भ में भूदृश्य बागवानी का महत्व व दायरा बताइए। ठीक है, पूछा है भारतीय संदर्भ में भूदृश्य बागवानी का महत्व व दायरा बताइए। लैंडस्केप gardening के बारे में पूछ रहा है। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो भूदृश्य बागवानी भारतीय संस्कृति और आर्थिक इतिहास का महत्वपूर्ण हिस्सा है और इसका दायरा भी बहुत बड़ा है। ठीक है, भूदृश्य बागवानी जो है भारतीय संस्कृति और आर्थिक इतिहास का महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसका दायरा भी बहुत बड़ा है। यह विभिन्न भौगोलिक क्षेत्रों में अनेक रूपों में विकसित है। भूदृश्य बागवानी जो है वह इसका जो दायरा बहुत बड़ा है, भौगोलिक क्षेत्रों में अनेक रूपों में विकसित है और सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय पहलुओं का प्रतिबिंब प्रस्तुत करता है। कौन? भूदृश्य बागवानी या लैंडस्केप gardening. ठीक है, चलिए देखते हैं इसका क्या महत्व है और इसका क्या दायरा है। तो इसका महत्व है आर्थिक सहारा। ठीक है, भूदृश्य बागवानी अक्सर किसानों का मुख्य आजीविका स्रोत होता है। भारत में अनेक लोग खेती के माध्यम से अपने परिवारों का पालन पोषण करते हैं और इसे अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार का एक अच्छा तरीका मानते हैं। ठीक है, लैंडस्केप gardening जो होता है इसका पहला महत्व है कि हमें आर्थिक रूप से सहारा प्रदान करता है, क्योंकि जो भूदृश्य बागवानी अक्सर जो होता है वह किसान का मुख्य आजीविका चलाने का स्रोत होता है। भारत में अनेक लोग खेती के माध्यम से अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं, इसे अपनी आर्थिक स्थिति में सुधार का एक अच्छा तरीका मानते हैं। अगला क्वेश्चन है भौगोलिक विविधता। भौगोलिक विविधता तो भूदृश्य बागवानी के माध्यम से विभिन्न प्रदेश में विभिन्न प्रकार के फल, सब्जियां और फूल उत्पन्न होते हैं, जिससे देश की भौगोलिक विविधता भी बनी रहती है। ठीक है, Landscaping gardening के माध्यम से विभिन्न प्रदेशों में विभिन्न प्रकार के फल, सब्जियां और फूल उत्पन्न होते हैं, जिससे देश की भौगोलिक विविधता भी बनी रहती है। अगला है प्रदूषण कमी। तो भूदृश्य बागवानी में जैविक खेती करने से जैविक रूप से खेती करने के लिए अपनाया जाता है, जिससे क्या होता है, जिसका कारण प्रदूषण भी कम होता है, यह भूमि को स्वस्थ रखने में मदद करता है। ठीक है, यहाँ पर सुस्त हो गया है, तो भूमि को स्वस्थ रखने में मदद करता है और प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने में भी सहायक होता है। यह प्राकृतिक संतुलन बनाए रखने में भी सहायक होता है। ठीक है, तो हमने तीन पॉइंट बताया इसका महत्व। अगला पॉइंट है अधिक आदान प्रदान। तो भूदृश्य बागवानी में विभिन्न प्रकार के फल और सब्जियां उत्पन्न होते हैं, जिन्हें खेती करता अपनी जरूरत के अनुसार बाजार में बेच सकता है और उनसे उनकी आदान प्रदान में वृद्धि होती है। ठीक है, इससे क्या होती है, उनकी आय में वृद्धि होती है। ठीक है, तो यह था इसका महत्व। मैंने चार पॉइंट बताया, आर्थिक सहारा, दूसरा बताया भौगोलिक विविधता, तीसरा प्रदूषण कमी, चौथा आदान प्रदान। तो यह था इसका महत्व जो कि मैंने बताया। इसका दायरा देखेंगे, स्कोप जिसे बोल सकते हैं हिंदी में और इंग्लिश में, ठीक है। तो विभिन्न खेती क्षेत्रों में, तो भारत में उत्तरी क्षेत्रों में अनाज जैसे गेहूं, चावल और जौ, और दक्षिणी में तंबाकू, तिलहन, कपास आदि की खेती होती है। किसमें? Landscaping gardening के माध्यम से, ठीक है। इसका दायरा है, स्कोप है, इसका क्षेत्र है, इसको बोल सकते हैं, ठीक है। आर्थिक विकास के क्षेत्र में तो भूदृश्य बागवानी उन क्षेत्रों में अपना दायरा बनाए रखती है, उन क्षेत्रों में अपना स्कोप बनाकर रखती है जो खास करके कृषि उद्योग से संबंधित होते हैं। तीसरा पॉइंट है जलवायु के अनुसार, तो जलवायु के अनुसार विभिन्न प्रकार की फल, सब्जियां और पौधों की खेती होती है, जिससे भूदृश्य बागवानी विविधता को बनाए रखती है, ठीक है। जिससे क्या होता है, भूदृश्य बागवानी जो होती है, Landscape gardening जो होती है, विविधता को बनाए रखती है। अगला है जल संचारण के अनुसार, तो सुस्वस्थ जल संचारण की अवस्था के आवश्यकता के कारण भूदृश्य बागवानी या Landscaping gardening विभिन्न जल स्रोतों के पास हो सकती है, ताकि आदेश से जल सुरक्षित हो सके, ठीक है, ताकि आदेश से क्या हो सके, जल जो है सुरक्षित हो सके। इस सभी प्रकार की भूदृश्य बागवानी भारतीय समाज में आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरणीय स्तरों पर महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और इसका दायरा भी बहुत बड़ा, इसका स्कोप भी बहुत बड़ा है, जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया। तो यह आप लोगों का पहला क्वेश्चन था, जो कि उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन करते एक बार फिर से सुन लीजिएगा, भारतीय संदर्भ में तो भूदृश्य बागवानी का महत्व और दायरा लिखिए। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। चलिए चलते अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, gardening शैली से आपका क्या अभिप्राय है, इसके प्रकार और विशेषता का वर्णन कीजिए, ठीक है। क्या पूछा है, gardening शैली, gardening शैली को बोल सकते हैं gardening स्टाइल, यह क्या है, इससे आपका क्या अभिप्राय है, इसके प्रकार का और विशेषता को भी बताना है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले gardening शैली क्या होता है, gardening स्टाइल क्या होता है। तो gardening शैली विभिन्न प्रकार की हो सकती है और इसमें कई विशेषताएं होती है जो उसे अन्य शैलियों से अलग बनाती है। gardening शैली का चयन व्यक्ति की पसंद, उपलब्ध समय और उसके बागवानी के उद्देश्यों पर निर्भर करता है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर कुछ मुख्य gardening शैलियों का विवेचना किया गया, उसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। जिसमें पहला है फार्मल gardening, ठीक है। फार्मल gardening हम लोग देखिए इसके टाइप के बारे में देख रहे हैं कि इसके gardening शैली के। पहला है फार्मल gardening, इसकी विशेषता है कि इसमें नियमित स्थानों, सममित्रता और आर्डर की भावना होती है। यह रेखाएं, रेखांकन और ज्यामिति के साथ सुसज्जित होती है। जो रेखाएं होती है से रेखांकन और ज्यामिति के साथ सुसज्जित होती हैं। इसमें पौधे की प्रकृति की बात करें तो यहाँ अक्सर ब्रश, रब्बी और गहरे रंग के फूलों का उपयोग होता है, ठीक है। फार्मल gardening में अक्सर ब्रश, श्रब्बी और गहरे रंगों के फूलों का प्रयोग होता है। दूसरा है इनफॉर्मल gardening, ठीक है। इसकी विशेषता यह कि यह स्वतंत्रता और नेचुरल लुक देता है, ठीक है। इनफॉर्मल gardening जो होता है यह स्वतंत्रता और नेचुरल लुक देता है। इसमें अनियमितता और असमित्रता की भावना होती है, ठीक है। इसमें असमित्रता की भावना होती है। इसमें अधिकतर पौधे और स्वाभाविक रंगों के पौधे हो सकते हैं, ठीक है। इसमें अधिकतर प्राकृतिक और स्वाभाविक रंग के पौधे हो सकते हैं, मतलब यह प्राकृतिक रूप से बनाया जाता है या अप्राकृतिक रूप से बनाया जाता है। तीसरा है कंटेनर gardening, तो इसकी विशेषता यह है कि यह छोटे स्थानों के लिए उपयुक्त होता है और इसमें बहुत पौधों को बढ़ने के लिए पात्रों का उपयोग होता है, ठीक है।
कंटेनर gardening जो होता है यह छोटे स्थानों के लिए उपयुक्त होता है, इससे बरतने के लिए पात्रों का उपयोग होता है, बर्तन का उपयोग होता है, ठीक है। इस बगीचे में छोटे स्थानों में विभिन्न प्रकार के पौधे हो सकते हैं, जैसे कि फूल, सब्जियां और औषधि आदि। तो यह तीसरा पॉइंट था आप लोगों का कंटेनर gardening, जैसे gardening शैली में हम लोग पढ़ने उसका प्रकार। अगला है सुकुलेट gardening, सुकुलेट gardening, ठीक है। देखिए मैं छोटा छोटा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कल ही आप लोगों को एग्जाम आप लोगों को समझना भी है, ठीक है। सुकुलेंट gardening क्या होता है, तो इसमें सुकुलेंट्स जैसे एलोवेरा और कैक्टस को प्रमोट किया जाता है, ठीक है। सुकुलेंट gardening जो होता है इसमें सुकुलेंट जैसे एलोवेरा और कैक्टस को प्रमोट किया जाता है। इसमें जल संवहन योजना वाले पौधे होते हैं जो अच्छे सुविधाएं प्रदान करते हैं, ठीक है। अगला है किचन gardening, तो इसकी विशेषता यह होती है कि इसमें आपने आपके रसोई से उपयोग होने वाली फल, सब्जियां और उद्यान के पौधों को उगाने का अवसर होता है या इसको उगाया जाता है। इसमें पौधे की प्रकृति की बात करें तो यहाँ आपको मिर्च, टमाटर, पुदीना, धनिया, लहसुन और अन्य स्वादिष्ट और सुगंधित पौधे मिल सकते हैं। तो यह तो थी विभिन्न प्रकार की gardening शैलियां जो कि मैंने आप लोगों को बताए। तो इन gardening शैलियों में चयन करते समय व्यक्ति को अपनी पसंद, स्थान की उपलब्धता और बागवानी के उद्देश्यों को मध्यस्थ रख करना चाहिए। इससे उनके अधिक संतुष्टि और आनंद मिलता है जब वे बागवानी को देखते हैं और उसमें समय बिताते हैं, ठीक है। तो यह था आप लोगों का दूसरा क्वेश्चन जो कि मैंने बताया, gardening शैली कितने प्रकार का होता है, इसकी विशेषता होती है। तो सबका मैंने विशेषता बताया, कितने प्रकार का होता है ये भी बताया। एक बार प्रकार जल्दी जल्दी देख लीजिए। पहला होता है आप लोगों का फॉर्मल gardening, दूसरा होता है इनफॉर्मल gardening, तो तीसरा होता है कंटेनर gardening, चौथा होता है सुकुलेंट gardening, पांचवा होता है किचन gardening, ठीक है। इसको आप लोग एक बार पीछे करके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। प्रश्न है कैक्टस और सारस दोनों, सॉरी क्वेश्चन है कैक्टस और सारस पौधे में अंतर बताइए, ठीक है। कैक्टस और सारस पौधे में अंतर बताना है। तो चलिए देखते हैं कैक्टस और सरस पौधे में अंतर, और इसका उदाहरण भी लिखिए, इसका उदाहरण भी लिखना है। तो कैक्टस और सरस दोनों विभिन्न प्रकार के सुकुलेंट पौधे होते हैं, जिनमें कुछ मुख्य अंतर होते हैं। चलिए देखते हैं, जिसमें पहला अंतर है रूपरेखा और रंग का। तो कैक्टस जो होता है इसकी रूपरेखा और रंग विभिन्न होता है, इसमें धारित पात्राएं हो सकती हैं और रंग विकसित हो सकता है, जिसमें हरा, काला, पीला और भूरे रंग शामिल होते हैं, ठीक है। कैक्टस जो होता है ये इसके रंग विभिन्न प्रकार के होते हैं, इनमें हरे, काले, लाल, पीले और भूरे रंग शामिल होते हैं। दूसरा होता है सा-, सारस। तो सारस की जो रूपरेखा होती है अक्सर अधिक स्रोत सूत्री होती है और इनमें लंबे पत्तेदार और विभिन्न आकृतियां वाले पत्ते होते हैं, ठीक है। इनमें लंबे पत्तेदार और विभिन्न आकृति वाले पत्ते होते हैं। इनका रंग विभिन्न हो सकता है लेकिन अधिकांशतः हरे, गहरे या भूरे होते हैं, ठीक है। तो सारस जो होता है इनका जो पत-, इनमें जो पौधा होता है सरस पौधा जो होता है उसका गहरा हरा या भूरा रंग का पत्ता होता है, ठीक है। तो यह वाला रूपरेखा और रंग का अंतर था। दूसरा झिल्ली और कांटे का अंतर, ठीक है। तो कैक्टस की भूसा कंटों कांटों से ढकी होती है, ठीक है। कैक्टस, कैक्टस जो होता है उसका जो शरीर होता है उसका जो भाग होता है, टहनियां होती हैं, फूल बोल सकते हैं, ठीक है। वह कांटों से ढका होता है जो समय समय पर उन्हें सुरक्षित रखता है। सारस किसी प्रकार की झिल्ली या कांटे के साथ नहीं होती है, लेकिन कुछ प्रजातियां जो होती है तीक्ष्ण कटों के दिखाई जा सकती हैं जो ध्यानपूर्वक बचाव के लिए होती हैं, ठीक है। मतलब यह कि जो कैक्टस होते हैं इनमें कांटे पाए जाते हैं, सरस में कांटे नहीं पाए जाते हैं, सीधे बात यहाँ समझिएगा। यह तीसरा पॉइंट, तीसरा अंतर है फूल का। तो कैक्टस अक्सर फूलों के माध्यम से पहचानी जाती है, लेकिन इन्हें विभिन्न प्रजातियों के बीच बीच, बीच विशेष अंतर होता है, ठीक है। कैक्टस जो होता है अक्सर फूलों के माध्यम से पहचानी जाती है, लेकिन इनमें विभिन्न प्रजातियों के बीच विशेष अंतर होता है। सारस जो होता है अपने पौधों पर छोटे फूलों बना, छोटे फूलों को बना सकती है, लेकिन इनमें किसी इस प्रकार की पहचान उपजाति के आधार पर करना कठिन होता है, ठीक है। मतलब कहने के है कि जो कैक्टस होता है उसको हम लोग फूलों के माध्यम से पहचान सकते हैं, लेकिन जो सारस होता है उसको फूलों के, अ, अ, फूलों के माध्यम से नहीं पहचान सकते, ठीक है। इन दोनों का उदाहरण देख लेते हैं। तो कैक्टस जो है इसमें उचित उदाहरण है ऑस्ट्रेलियन कुशन या फेरो कैक्टस, ठीक है। तो इसको हम लोग ले सकते हैं किसमें, आप लोग कैक्टस में ले सकते हैं, इसमें कांटे वोटे सब पाए जाते हैं, ठीक है। सरस में आता है जेड प्लांट, एलोवेरा। तो आप लोग इन सभी के बारे में तो नहीं जानते होंगे, लेकिन एलोवेरा के बारे में जानते होंगे। तो यह उचित सारस, यह सारस के उचित उदाहरण हो सकते हैं। तो देखिए यह तक सरस और आप लोगों का कैक्टस में अंतर, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम पूछा हुआ प्रश्न है। तो ये तीन क्वेश्चन आप लोगों के समझ में आ चुके होंगे। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। प्रश्न है बोनसाई को परिभाषित कीजिए, बोनसाई के विभिन्न प्रकार का वर्णन कीजिए, ठीक है। बोनसाई को प्रभावित कीजिए, सॉरी, परि, परिभाषित कीजिए, बोनसाई के विभिन्न प्रकार के पौधे का वर्णन कीजिए तथा बोनसाई के लिए उपयुक्त पौधा प्रजातियों की सूची बनाइए। तो इसमें कुछ हम लोग देखेंगे, पौधे की सूची को नहीं देखेंगे, पौधा बोनसाई की परिभाषा देखेंगे और बोनसाई के विभिन्न प्रकार देखेंगे। तो चलिए देखते हैं बोनसाई के विभिन्न प्रकार कौन कौन से हैं, परिभाषा क्या पर है। तो बोनसाई एक जापानी शब्द है, ठीक है। बोनसाई ये जो शब्द आप लोगों को दिख रहा है यह एक जापानी शब्द है, जिसका मतलब होता है बौना मतलब पूरा, और साई मतलब होता है पौधा, ठीक है। बौना पौधा, ठीक है। इसका अर्थ होता है पूरे पौधे या श्रृंगारित पौधा, ठीक है। बोनसाई का मतलब होता है पूरा पौधा या श्रृंगारित पौधा। बोनसाई एक विशेष रूप से कटा और संयोजा गया पौधा होता है जो एक छोटे पौधे की तरह दिखता है, लेकिन इसके पूरे पेड़ या वृक्ष की अनुकरण की जाती है। बोनसाई उदाहरण देखने में छोटा रहता है, इसके पूरे पौधे की आकृति की वृद्धि को बनाए रखने की कला होती है, ठीक है। बोनसाई मतलब आप लोगों को मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल समझा देता हूँ, ठीक है। पौधे को देखेंगे उसकी विभिन्न उसको विभिन्न प्रकार के आकार में बदल दिया जाता है, कभी घोड़ा, चीता, सॉरी वो तो topiary होता है। बोनसाई मतलब होता है छोटा पौधा, पोटे पौधे को काट काट कर छोटे छोटे आकार में विभिन्न प्रकार की आकृतियां बनाई जाती है, तो उसको बोलते हैं बोनसाई। बोनसाई मतलब होता है बौना पौधा, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं बोनसाई के विभिन्न प्रकार। तो बोनसाई जो होता है पहला प्रकार इसका क्लासिक बोनसाई, क्लासिक बोनसाई, ठीक है। तो यह बोनसाई शैली विश्वसनीय और परम पारंपरिक जापानी बोनसाई कला को दर्शाती है, ठीक है। जो बोनसाई होती है क्लासिक बोनसाई, यह विश्वसनीय होती है और पारंपरिक जापानी बोनसाई कला को दर्शाती है। इसका विशेषता है कि सिंह शक्ति वृद्धि का अभ्यास और सांकेतिक आकृतियां क्लासिक बोनसाई में बनाई जाती हैं, ठीक है। दूसरा इनफॉर्मल बोनसाई, तो इसमें आपातकालीन रूप से पैदा हुआ और प्रशासन करा गया पौधा होता है, ठीक है। इसकी विशेषता होती है कि इसमें असमित्रता, आपातकालीन और प्राकृतिकता होती है, ठीक है, इनफॉर्मल बोनसाई में। तीसरा है लाइटनिंग बोनसाई, तो इसमें पेड़ की विशेषता को बढ़ाने के लिए बागबानी लाइट्स का उपयोग किया जाता है, ठीक है। इसमें पेड़ की विशेषता को बढ़ाने के लिए बागबानी लाइट्स का उपयोग किया जाता है। इसकी प्रमुख विशेषता यह कि इसमें लाइटिंग इफेक्ट, सुर्खियों, सुर्खियां और उत्तम प्रभाव होता है, ठीक है। इसकी विशेषता देखिए, विशेषता मैं थोड़ा थोड़ा इसलिए बताते जा रहा हूँ ताकि आप लोगों को याद रहे, और जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी मैं पांच सब्जेक्ट और वीडियो बनाना है, आप लोगों को पता होगा रात भर आज वीडियो बनेगा, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अगला है फॉर्मल बोनसाई।
तो यह शैली गोलाकार, आकारी और नियमित रूप से काटा गया होता है, ठीक है। जो फॉर्मल बोनसाई होता है या जो शैली होती है, आकार रूप, इसका जो आकार होता है नियमित रूप से काटा गया होता है, जिसमें सींग और शाखाएं अच्छे सामंजस्य में होती हैं। इसकी प्रमुख विशेषता होती है कि यह नियमितता, श्रृंगार और व्यापक शक्ति वाला होती है। इसके बाद अगला है कास्केडिंग बोनसाई, कास्केटिंग बोनसाई। तो यह क्या होता है, तो इसमें वृद्धि की दिशा नीचे की ओर होती है, जिससे पौधा एक झील की तरह दिखता है, ठीक है। इसमें वृद्धि की जो दिशा होती है वो नीचे की ओर होती है, जिससे पौधा एक झील की तरह दिखता है। और अगला इसका विशेषता तो इसके कैस्केड शेप, दृढ़ता और सांकेतिकता इसका विशेषता है। अगला है बुंजाई बोनसाई। तो इसमें विभिन्न प्रकार के पौधे एक साथ बुनने का प्रयास किया जाता है। इसकी विशेषता है कि इसमें बुनावट, रंगीनता और समृद्धि होती है, ठीक है। तो यह था आप लोगों अगला क्वेश्चन, बोनसाई क्या है, बोनसाई को परिभाषित कीजिए, बोनसाई के विभिन्न प्रकार का वर्णन कीजिए। तो बोनसाई क्या था मैंने बताया, बोनसाई के विभिन्न प्रकार को मैंने बता दिया। चलिए चलते अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है मुगल गार्डन की विभिन्न विशेषताओं का सविस्तार वर्णन कीजिए, ठीक है। मुगल गार्डन जो है उसकी विभिन्न विशेषताओं का सविस्तार वर्णन करना है। तो मुगल गार्डन भारतीय बागवानी का एक अद्वितीय रूप है जो मुगल साम्राज्य के समय सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी में विकसित हुए थे। इन गार्डनों का निर्माण अधिकतर सुल्तानों और बादशाहों ने किया था और इनमें मुगल शैली की विशेषताएं शामिल होती है। तो कुछ मुगल शैली की मुख्य विशेषताएं के बारे में हम लोग देखेंगे। पहला चार बाग प्रणाली, ठीक है। तो मुगल गार्डन अक्सर चार बाग प्रणाली का अनुसरण करते हैं, जिसमें बारह बागबानी क्षेत्र को चार में विभाजित किया जाता है। इस प्रणाली में प्रत्येक भाग को ईश्वर की दिशा की तरह व्यवस्थित किया जाता है, ठीक है। मुगल गार्डन में अक्सर चार भाग प्रणाली का अनुसरण करते हैं, जिसमें बागवानी क्षेत्र को चार भागों में विभाजित किया जाता है। इस प्रणाली में प्रत्येक भाग को ईश्वर की दिशा की तरह व्यवस्थित किया जाता है, ठीक है। दूसरा है बागबानी में उदारता, इसकी विशेषता हम लोग देख रहे हैं। तो मुगल बागबानी में उदारता और विशालता की भावना होती है। यहाँ पाए जाने वाले विशाल रूप, भव्य संरचना और फव्वारे इन गार्डन को अद्वितीय बनाते हैं। तीसरा है पत्तीदार अलंकृत फूल। तो इसका तीसरा विशेषता है कि पत्तीदार और अलंकृत फूल। तो मुगल गार्डन जो होती है अपनी बागबानी में विभिन्न प्रकार के पत्तेदार और अलंकृत फूलों को शामिल करता है। इन फूलों में सुगंध और रंग की बोध थी जो इन गार्डनों को सुंदर बनाती है, बनाती थी। अगला है छोटे और बड़े फव्वारे। तो गार्डन में छोटे और बड़े फव्वारे होते थे जो न केवल सुंदरता को बढ़ाने के लिए बल्कि ठंडक भी प्रदान करते थे। अगला है छोटे कुएं और बावड़ियां। तो गार्डन में छोटे कुएं और बावड़ियां होते थे जो सुगंधित बनाते थे और एक माहौल बनाते थे जो आत्मीय और प्रेमी बनाता था, ठीक है। अगला है बागबानी का प्राचीन विधान। तो मुगल बागबानी में विभिन्न प्रकार के पौधे को एक साथ बोने बोने जाता था, जिससे एक समृद्ध और सुंदर रूप बनता था, ठीक है। अगला है कलात्मक गुलदान। तो मुगल गार्डन में कलात्मक गुलदानों फूलों को सजाने वाले जो स्थान होते हैं उसको बोलते हैं थे, जो फूलों को सुंदरता से भर देते थे, ठीक है। तो यह था आप लोगों का क्वेश्चन मुगल गार्डन की विभिन्न विशेषताओं के बारे में बताइए, जो कि मैंने बता दिया आप लोगों को। इसकी जो पॉइंट है हेडिंग, उसको मैं एक बार फिर से बता देता हूँ उसकी क्या क्या विशेषता है और क्या उसके अंदर लिखना आपको मैंने बता दिया। तो पहला इसकी विशेषता है चार बाग प्रणाली अपनाई जाती है मुगल गार्डन में। बागबानी में उदारता होती है, पत्ते और अलंकृत फूल होते हैं, छोटे और बड़े फव्वारे लगाए जाते हैं, छोटे कुएं और बावड़ियां होती हैं। बागबानी का प्राचीन विधान था कलात्मक गुलदान। तो यह था इसकी विशेषता इसका मुगल गार्डन का। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन है, लान की परिभाषा लिखिए तथा लान लगाने की विभिन्न विधियों का वर्णन कीजिए, ठीक है। लॉन जानते होंगे आप लोग, लान की परिभाषा लिखना है और लान लगाने की विभिन्न विधियों का वर्णन करना है। तो लान एक बड़े स्थल पर हरा और मुलायम घास की चमकीली सतह होती है जो समानतः घर के आसपास की जगह जिसमें लोग हरी भरी और सुंदर बनाने के लिए उपयोग करते हैं। यह स्थल विभिन्न आकार, रूप और आ, रूप और आयाम में हो सकता है। यह आमतौर पर घर के आसपास का हिस्सा होता है जो शायद बागबानी, खेती या खुले स्थल का एक हिस्सा हो सकता है। लान एक सुखद, आरामदायक और रिफ्रेशिंग माहौल बनाने में मदद करता है। लॉन जो होता है एक सुखद और आरामदायक रिफ्रेशिंग बनाने का माहौल पैदा करता है, ठीक है। तो आजकल तो लान में शादी भी रही है, वह लान अलग होता है या लान अलग होता है, ठीक है। उस लान और इस लान में अंतर है। चलिए देखते हैं लान की भी बनाने की विभिन्न विधियां कौन कौन सी हैं। तो पहला है लान लगाने की पहली विधि बीज से लगाना। तो लान को हम लोग बीज से भी लगा सकते हैं। तो देखिए बारिश हो रही है तो थोड़ा सा आवाज आ रहा होगा, आप लोग मैनेज कर लीजिएगा, ठीक है। तो लान लगाने की विभिन्न प्रकार की विधियां होती है, जिसमें पहला है बीज, बीज से लान लगाना। तो इसमें लान के बीजों को सीधे मिट्टी में बोया जाता है और उन्हें नियमित रूप से पानी दिया जाता है। यह जो होता है एक सस्ता और सामान्य तरीका होता है, लेकिन इसमें बूट से ग्रास की ग्रोथ में समय लगता है, ठीक है। इसमें बूट से ग्रास की ग्रोथ में समय लगता है। दूसरा है छोटे पौधे से लान लगाना। तो इसमें छोटे पौधे की को तैयारी की जगहों पर रखकर उन्हें बोना जाता है और फिर ग्रास की त्वरित ग्रोथ प्रदान कर सकता है, ठीक है। उसको बाद उसको क्या किया जाता है, उसकी देख रेख किया जाता है और वहां से लाकर इसको लगाया जाता है। अगला है टर्फ का उपयोग। तो टर्फ मतलब होता है तैयारी किया गया घास, ठीक है। टर्फ एक नंबर में पूछा गया, याद रखिएगा। तो मैं एक नंबर वाला क्वेश्चन आप लोगों को नहीं करवाया हुआ, तो उसको भी आप लोग को अपने से ही पढ़ना पड़ेगा क्योंकि टाइम बहुत कम है। इसकी वजह से मैं डायरेक्ट लॉन्ग क्वेश्चन करा रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पे दस क्वेश्चन लिखेंगे तो जाके दस नंबर मिलेगा, यहाँ पर एक क्वेश्चन लिखेंगे दस नंबर मिल जाएगा और इसमें से तीन क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ठीक है। तो टर्फ का उपयोग, तो टर्फ का मतलब होता है तैयारी किया गया घास, मतलब जिसको हम लोग पहले से तैयार करते हैं। तो लान को तेजी से सुंदर और बनाने का एक तरीका होता है, टर्फ को बागवानी स्टोर से खरीद कर स्थान पर लगाया जाता है। टर्फ मतलब होता है पहले से तैयार किया गया घास। अगला आता है सूट या सोट का उपयोग। तो इसमें लान के छोटे टुकड़े को सोट करके लगाया जाता है, जिससे उन्हें बड़े एकाधिक जगहों पर बोया जा सकता है, ठीक है। तीसरा है रोल्स में लान लगाना। तो इसमें लान को रोल्स में लगाया जाता है जो उपयोगकर्ताओं को सुगंधित और सुंदर लान तुरंत प्रदान करता है, ठीक है। तो यह था लान क्या था, लान लगाने की विभिन्न प्रकार की विधियां। उम्मीद करते हैं यह भी क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गई होगी। चलिए चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पे, सातवें क्वेश्चन पे। यह जो क्वेश्चन है हंड्रेड परसेंट कहीं ना कहीं आप लोगों को देखने को जरूर मिलेगा। Hundred percent one hundred ten percent बोल रहे हैं। तो क्वेश्चन क्योंकि सब्जेक्ट का नाम ही है इसीलिए। तो क्वेश्चन है Landscaping का क्या अर्थ है, इसके सिद्धांतों की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं Landscaping का क्या अर्थ है। तो Landscaping एक विशेष क्षेत्र की डिजाइन और निर्माण कला है, ठीक है। Landscaping क्या है, एक विशेष क्षेत्र की डिजाइन और निर्माण कला है जो मुख्यतः प्राकृतिक सुंदरता को बढ़ावा देने, वातावरण को सुधारने और विभिन्न आवासीय या वाणिज्यिक क्षेत्रों को आकर्षक बनाने के लिए किया जाता है।
इसमें भूमि के स्वरूप, पौधों और पानी, अन्य प्राकृतिक तत्वों का अध्ययन शामिल है ताकि एक हारमोनियम और एस्थेटिक डिजाइन बन सके, ठीक है। Landscaping एक विशेष क्षेत्र की डिजाइन और निर्माण कला है जो मुख्यतः प्राकृतिक सुंदरता को बढ़ावा देने के लिए, वातावरण को सुधारने के लिए और विभिन्न आवासीय वाणिज्यिक क्षेत्रों को आकर्षक बनाने के लिए किया जाता है। इसमें भूमि के स्वरूप, पौधों और पानी और अन्य प्राकृतिक तत्वों का अध्ययन शामिल होता है ताकि एक हारमोनियस और एस्थेटिक डिजाइन बना सके। Landscaping आमतौर पर बागवानी, पार्क, रोड साइड विकास या व्यापारिक गुलाबी क्षेत्रों का संवाद करती है। इसका सिद्धांत देखेंगे। पहला सिद्धांत है संरचना और फार्म। तो यह सिद्धांत सुनिश्चित करता है कि डिजाइन में सही संरचना और फार्म हो जिससे क्षेत्र को सुंदर और उपयुक्त बनाया जा सके, ठीक है। दूसरा है एकीकृतता और सहयोग। तो Landscaping में एकीकृतता बहुत महत्वपूर्ण होती है जिससे कि सभी घटकों को सही से संबोधित किया जा सके और एक अद्भुत और सहयोगी डिजाइन पैदा हो सके, ठीक है। तीसरा पॉइंट है प्राकृतिक स्थिति का संबंध। तो इस सिद्धांत के अंतर्गत डिजाइन को विशिष्ट स्थान की प्राकृतिकता से मेल खाना चाहिए ताकि यह वहां के लोगों और पर्यावरण के साथ संपर्क में हो सके, ठीक है। तीसरा है सामरिक संवाद। तो Landscaping में सामरिक संवाद की आवश्यकता होती है जिससे क्षेत्र का योजना अनुसार उपयोग हो और सामुदायिक सहभागिता हो, ठीक है। तीसरा है स्वास्थ्य और कल्चरल वाणिज्यिकता। तो इस सिद्धांत के अंतर्गत Landscaping को स्वास्थ्य और सांस्कृतिक वाणिज्यिकता के साथ मिलाकर डिजाइन करना चाहिए ताकि लोगों को एक आत्मनिर्भर और सुव्यवस्थित स्थान मिल सके। तीसरा है जल संरक्षण और प्रबंधन। तो इस सिद्धांत के अंतर्गत जल संरक्षण और प्रबंधन की आवश्यकता होती है जिससे स्थान को पूरी तरह से सुरक्षित रखा जा सके। तो यह था आप लोगों का Landscaping क्या है उसके सिद्धांत के विवेचना के, जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया। देखिए मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, आप लोग को पता है क्योंकि अभी मैं आप और भी इलेक्टिव सब्जेक्ट है पांच, उनके बारे में वीडियो बनाना है, उसमें से कुछ सब्जेक्ट है, इसकी वजह से आप लोग वीडियो को पूरे पीछे करके यदि नहीं समझ आया तो दोबारा देख लीजिएगा। चलिए चलते अगले क्वेश्चन पे, और जो भी ना समझ आए आप लोग पूछ भी सकते हैं कमेंट करके, व्हाट्सएप पे मैसेज करके, आपको कॉल करके या मैसेज करके किसी माध्यम से बता दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है शोभाकारी लताओं से आपका क्या अभिप्राय है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत छोटा सा शॉर्ट क्वेश्चन है। तो शोभाकारी लताएं एक वाक्य है जिसका अर्थ होता है कि यह विषय या विषय किसी को, को सुंदरता और गरिमा से सजीव करता है, ठीक है। यह जो शोभाकारी लता होता है इसका मतलब होता है किसी की सुंदरता और गरिमा से सजीव करना या उसको जागृत करना। इसका उपयोग साहित्य व कला में विभिन्न संदर्भों में किया जा सकता है। इस वाक्य का प्रयोग विभिन्न सांस्कृतिक और कला संबंधी स्थितियों में भी किया जा सकता है, जैसे कि बगीचों, विहारों और अन्य वाणिज्यिक स्थलों में, ठीक है। इसका मतलब यह हो सकता है कि यहाँ कुछ सुंदर और गरिमामय वस्तुएं या वस्तुएं हैं जो स्थान को आकर्षक बनाती हैं, उसमें एक विशेष शौक या सौंदर्य है। इस वाक्य का प्रयोग किसी चीज की आभूषण, सजावट या सुंदरता विकसित करने की स्थिति को संदर्भित करने के लिए भी किया जाता है, ठीक है। तो यह था आप लोगों का शोभाकारी लता। शोभाकारी लता मतलब शोभाकारी लता वह लता होती है जो किसी स्थान की शोभा को बढ़ाती है, ठीक है। <clears throat> उम्मीद करते हैं आठ क्वेश्चन मैंने जो बताया आपको अच्छे समझ में आया होगा, और कहीं पर कोई दिक्कत हो तो आप लोग डिस्क्रिप्शन WhatsApp ग्रुप का व्हाट्सअप नंबर दिया गया, मैसेज करके पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।